जय हिंद, नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब, सबको वंदे मातरम। जैसा कि आप सब लोग जानते हो, Exampur परिवार में आप लोगों की एसएससी की सभी क्लासेस चल रही हैं, तो मैं एक बार फिर से आप सबका स्वागत करता हूं Exampur परिवार में। हम हैं Exampur कलम से क्रांति। मैं संजीव राठौर आपके लिए लेकर आया हूं Diwali special mock test. Diwali special mock test इसलिए है क्योंकि थोड़ी सी मेहनत और थोड़ी सी आपकी रहमत मिलकर हमारे ये क्वेश्चन तैयार हुए हैं और इन क्वेश्चंस को पढ़ के सीख के हम अपने मुकाम तक पहुंच सकते हैं। मुझे उम्मीद है आज के ये क्वेश्चन और वोकेबुलरी के क्वेश्चन आपके दिमाग में एक नई ऊर्जा लेकर आएंगे, नई क्रांति लेकर आएंगे, नई एनर्जी लेकर आएंगे और बस वही एनर्जी की आपसे हमें जरूरत है। स्टार्ट करते हैं अपने आज के सेशन को। मॉक टेस्ट वन है और कोशिश ये है कि तीन मॉक टेस्ट आपको हम कराएंगे और तीनों मॉक टेस्ट ऐसे होंगे जो आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे, आपको आगामी पेपर में आपकी हेल्प करेंगे, आपको किन चीजों पर ज्यादा पढ़ना है, किन चीजों पर आपको फोकस करना है, उसमें आपकी पूरी हेल्प करेंगे। तो देखो, वर्ड ऑफ द डे आपके सामने है विजियर। वर्ड ऑफ द डे की बात करें तो वर्ड ऑफ द डे इसलिए लेकर आपके लिए आते हैं ताकि आप समय समय पर वोकैब की भी तैयारी अच्छे से करते रहें। विजियर की बात करें तो विजियर आपका पार्ट्स ऑफ स्पीच में एडजेक्टिव है। अगर हम इसके मीनिंग की बात करें तो इसका मीनिंग होता विचित्र, जो चीज अजीब टाइप की हो, स्ट्रेंज हो, बिल्कुल डिफरेंट हो, बिल्कुल अलग हो, उसके लिए इस विजियर वर्ड का यूज करते हैं। अगर हम इसके कॉमन से वर्ड की बात करें तो हम स्ट्रेंज कह सकते हैं। स्ट्रेंज इसका एक कॉमन सा वर्ड होगा। सिनोनिम की बात करें तो इसका सिनोनिम पिक्यूलियर और ऑड कर सकते हैं। पिक्यूलियर भी आपके एग्जाम में पूछा जा चुका है, तो इसका एक कॉमन सा वर्ड पिक्यूलियर भी हो जाएगा। बात करें अगर हम एंटोनिम की तो एंटोनिम इसका ऑर्डिनरी, ऑर्डिनरी कहते हैं जो साधारण, जो बिल्कुल सिंपल सी चीज हो, उसके लिए हम इस ऑर्डिनरी वर्ड का यूज करते हैं। अगर हम एग्जाम्पल की बात करें तो एग्जाम्पल है we had to face a bizarre situation. हम कैसी सिचुएशन फेस कर रहे हैं? एक विजियर सिचुएशन फेस कर रहे हैं, जिसे हम कह सकते हैं विचित्र सिचुएशन। नेक्स्ट, अगले वर्ड की अगर हम बात करें तो अगला वर्ड आपके सामने कमर्डियर। कमर्डियर की बात करें तो पार्ट्स ऑफ स्पीच में ये क्या है? नाउन। और इसका मीनिंग होता है जब हमारा व्यवहार फ्रेंडली हो, जब हम किसी से भी मित्रवत व्यवहार करें, अच्छा व्यवहार करें कि लोग हमारी तारीफ करें या लोग हमारे व्यवहार के बारे में बात करें, तो उसे हम कहते हैं कमर्डियर। अगर हम इसके एक कॉमन से वर्ड की बात करें तो इसका एक कॉमन सा वर्ड आपका हो जाएगा फ्रेंडशिप।
सिनोनिम की बात करें तो सिनोनिम इसका कामरेडशिप, फेलोशिप हो जाएगा। एंटोनिम की बात करें तो इसका एक एंटोनिम हम सॉलिट्यूड भी कर सकते हैं। क्या कर सकते हैं? सॉलिट्यूड भी आपका इसका एक एंटोनिम हो जाएगा। अगर हम एग्जाम्पल की बात करें तो our camaraderie is evident to everyone. जब आप अच्छा व्यवहार करते हो तो कुछ भी आपको प्रूव करने की जरूरत नहीं पड़ती, कुछ भी आपको कहने की जरूरत नहीं पड़ती, कुछ भी आपको किसी को समझाने की जरूरत नहीं पड़ती, अपने आप लोग आपके साथ मिलते जुलते और जुड़ते चले जाते हैं। अगला पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, और ये मॉक टेस्ट का आज का पहला क्वेश्चन है। मुझे उम्मीद है कि ये जो मॉक टेस्ट आपकी स्क्रीन पर है, ये जो क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आएंगे, ये आपको फुल्ली हेल्प करेंगे आपके स्कोर को बूस्ट करने में। तो देखो, appalls to all those two, I said exactly the same thing a couple of days ago. Appalls, इसका मतलब होता है लोगों के सामने कुछ रखना, लोगों के सामने कोई बात रखना, लोगों के सामने कुछ कहने की जरूरत करना। तो those two, I said exactly the same thing a couple of days ago. आपके पास ऑप्शन है होम, आपके पास ऑप्शन है दैट, आपके पास ऑप्शन है विच, आपके पास ऑप्शन है वूज। अगर हम इनकी बात करें तो आप सब लोग जानते हो, अगर आंसर की बात करें कि टू आपका क्या है, प्रेपोजिशन। टू क्या होता है, प्रेपोजिशन। और अगर टू प्रेपोजिशन है तो यहां पर क्या होगा, प्रेपोजिशन के बाद हम किसका यूज करते हैं, ऑब्जेक्टिव केस का यूज करते हैं। प्रेपोजिशन के बाद क्या आता है, ऑब्जेक्टिव केस आता है। अगर प्रेपोजिशन के बाद ऑब्जेक्टिव केस आए तो हुज तो पजेसिव केस होता है, विच आपका सब्जेक्टिव केस के तौर पर यूज होता है, दैट भी सब्जेक्टिव केस के तौर पर यूज होता है, हुम ही है जो आपके ऑब्जेक्टिव केस के तौर पर यूज होता है। भले ही इस तरह के कॉन्सेप्ट आपने नहीं पढ़े होंगे, लेकिन ये कॉन्सेप्ट ऐसे हैं जो आपको स्ट्रेंथ दिलाएंगे, मजबूती दिलाएंगे। तो ये हुम आ जाएगा। कैसे पहचाना, टू प्रेपोजिशन है, प्रेपोजिशन के बाद ऑब्जेक्टिव केस आता है। Next, the court assumes that firms with goals profit maximization will not behave anti competitively. कुछ ऐसी कंपनीज होती हैं, कोर्ट ने ये एज्यूम किया, माना, that firms with goals, जिन कंपनियों के कुछ अपने गोल्स होते हैं, टारगेट्स होते हैं, प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन, वो अपने प्रॉफिट को मैक्सिमाइज करते हैं, बढ़ाते हैं, will not behave anti competitively. वो क्या है कि कंपटीशन का विरोध नहीं करते कभी, एंटी कॉम्पिटिटिवली नहीं होते, वो हमेशा साथ होकर चलने की कोशिश करते हैं। बिसाइड्स, बिसाइड, विनीत और नो प्रपोजिशन। ये एक ऐसा क्वेश्चन है जिसे पढ़ने के बाद आप बहुत अच्छा फील करेंगे। सही हो जाए तो ठीक है, गलत हो जाए तो इसको सीख लीजिएगा।
देखो यहां बोला गया है कि जिनके गोल के साथ साथ प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन भी होते हैं। तो जब हम किसी चीज को ऐड करते हैं, जोड़ने की को बात करते हैं, मतलब गोल्स भी हैं और इनके प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन भी है, इसकी हम बात कर रहे हैं। गोल्स भी हैं और प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन भी है, दोनों चीजें हैं। और जब दोनों चीजें हैं तो ऐसी कंडीशन में हम किसका यूज करते हैं? बिसाइड्स का। एक के साथ कोई चीज जुड़ रही हो, एक के साथ कोई चीज बढ़ रही हो, तो इस कंडीशन को हम क्या बोलते हैं? गो क्या बोलेंगे? बिसाइड्स का यूज करेंगे। बिसाइड का मतलब होता है के पास, नजदीक और करीब। के पास, नजदीक और करीब। बिनीत की बात करें, बिनीत का मतलब होता है से नीचे, इसका भी कोई मतलब नहीं है, प्रेपोजिशन तो यूज होगा ही होगा, तो बिसाइड्स आपका सही जवाब होगा। अगला क्वेश्चन है, even here where free speech is a right, the mayor does not like you, I can not get a hearing. Even here where free speech is a right, यहां तक कि जब आपको बोलने की स्वतंत्रता है, the mayor does not like you, mayor जो है वो आपको पसंद नहीं करता, I can not get a hearing, उसे सुनवाई नहीं मिली, या फिर यहाँ हियरिंग आपका नाउन के तौर पर यूज हुआ है ना, आप ये समझ लो कि हेयर का तो आईएनजी फॉर्म होता ही नहीं है, यहाँ कैसे हो गया, क्योंकि आप देख पा रहे हो हियरिंग से पहले ए आया हुआ है तो वो नाउन के तौर पर यूज हुआ है, ठीक है। ऑप्शन है टिल, अनटिल, अनलेस, स्टिल, ये चार ऑप्शन, और ये क्वेश्चन आपके 2016 में पूछा गया है, ठीक है। तो देखो अगर हम अनलेस कर देते हैं तो अनलेस के साथ नेगेटिव वर्ड नहीं आता। आप जानते हो कि अनलेस और अनटिल के साथ हम नेगेटिव वर्ड का यूज नहीं करते हैं। स्टिल की बात करें तो स्टिल भी आपका नेगेटिव सेंस के तौर पर यूज होता है, सरप्राइजिंग का सेंस देता है, अरे तुमने अब तक ये काम नहीं किया, ऐसी कंडीशन में स्टिल का यूज करेंगे। टिल आपका एक ऐसा वर्ड है जो नेगेटिव सेंटेंस में यूज होता है और यही यहां पर आपका आंसर होगा। दो ऑप्शन हमने टिल और अनटिल और अनलेस कैसे एलिमिनेट किए। अनटिल और अनलेस ऐसे वर्ड हैं जिनके साथ हम नेगेटिव सेंटेंस, नेगेटिव स्ट्रक्चर का यूज नहीं करते, क्योंकि ये खुद में नेगेटिव होते हैं। स्टिल का यूज क्यों नहीं किया? क्योंकि स्टिल का यूज हम सरप्राइज के सेंस में करते हैं, तो स्टिल नहीं यूज किया, तो टिल आपके लिए यहां पर सुटेबल वर्ड हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, on the way to his house Yuki was down by many beggars and poor crippled souls. जब वो अपने घर की तरफ जा रहा था तो युकी को रास्ते में बहुत सारे भिखारी मिले और बहुत सारे ऐसे लोग मिले जो मतलब दयनीय स्थिति में थे। कैसी स्थिति में? दयनीय स्थिति में थे, जिनकी स्थिति अच्छी नहीं थी, इस तरह के लोग मिले। तो फ्लैग्ड, इग्नोरेंस, फ्लैगिंग और इंफेसिस।
तो फ्लैग्ड, इग्नोरेंस, फ्लैगिंग और इंफेसिस। फ्लैग्ड का मतलब होता है कि जब बड़ी मात्रा में लोग मिले, पैदल चलते हुए रास्ते में भीड़ भाड़ में लोग आपको मिले, तो उस कंडीशन में हम इस फ्लैग्ड वर्ड का यूज करते हैं। किसका यूज करते हैं? फ्लैग्ड वर्ड का यूज करते हैं। तो यहां पर सही जवाब, इग्नोरेंस का मतलब होता है किसी को नकारना। फ्लैगिंग, फ्लैगिंग की बात करें तो घूमते हुए, चलते हुए, चलते फिरते, चलते हुए मतलब टहलते हुए बिना रुके चल रहे हो, उनके लिए यूज कर। इंफेसिस का मतलब होता है दबाव डालना। इंफेसिस मीन्स क्या होता है? दबाव डालना। तो सही जवाब आपका क्या हो जाएगा? फ्लैग्ड इज राइट ऑप्शन। ठीक है, next. Many mothers only complaints were that the eight track removed and it handled like a whale. Many mothers only complaints, बहुत सारी माताएं शिकायत करती हैं, were that the eight track, जो आठ ट्रैक है, removed and it handled like a whale. मतलब एक गेम आया था ब्लू व्हेल आया था ना, उस गेम में कुछ ट्रैक वगैरह थे और उसी की चर्चा की गई। वो चाहती हैं कि वो बिल्कुल वेल की तरह जो काम करती है उस ट्रैक को हटा दिया जाना चाहिए, वो जगह होनी ही नहीं चाहिए। Been, had been, have been या वर बीइंग। ध्यान रखिएगा कि सेंटेंस आपका पैसिव में है, हटाया किसी और के द्वारा जाएगा, तो पैसिव वाले सेंटेंस में हम क्या करेंगे? अगर हम केवल बीन करते हैं तो सेंटेंस जस्टिफाई नहीं होगा। हैड बीन रिमूव्ड ये भी पैसिव में होगा, हैव बीन रिमूव्ड ये भी पैसिव में होगा। और ये जो mothers only complaints were that the eight track have been removed it and it handled like a whale या वर बीइंग। देखो एट ट्रैक जो है वो हटाया जा रहा था, उसको हटाने की कोशिश की जा रही थी और वो एक वेल की तरह काम कर रहा था। बात यहां पर यह है कि विन तो नहीं करेंगे मान लिया, हैड बीन अगर हम करते हैं तो यहां पर वर दैट ठीक है, हैड बीन रिमूव्ड एंड मेरे हिसाब से हैड बीन ही कर लो भाई, ये वाला अगर करोगे ना तो फिर गलत हो जाएगा, हैड बीन ही कर लो, हैड बीन ज्यादा सही, क्योंकि एक पार्ट आपका किसमें हो जाएगा, एक पार्ट आपका सिंपल पास्ट में जा रहा है, तो दूसरे पार्ट को हम क्या कर लेंगे, दूसरे पार्ट को पास्ट परफेक्ट में कर लेंगे, जो हमारे ग्रामेटिकल कॉन्सेप्ट को भी स्ट्रांग बनाएगा, ग्रामेटिकल कॉन्सेप्ट को भी कंप्लीट करने की कोशिश करेगा। ठीक है, पानी की बोतल आज गिर गई।
ठीक है, नेक्स्ट अगला क्वेश्चन आपके सामने है। Although he is a balanced person he occasionally loses his, हालांकि वो बहुत संतुलित प्राणी है, उसे गुस्सा गुस्सा नहीं आती, लेकिन फिर भी कभी-कभी वो अपने व्यवहार को या अपने आपा को खो देता है। तो ये सही जवाब होता है loses his temper, loses his temper, जिसका मतलब होता है आपा खो देना, आपा खो देना। ठीक है, तो लूजेस हिज टेम्पर आपका सही जवाब हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है, most of the people leave more than loose change in their cars. देखो कई बार क्या होता है कि जो छुट्टे हुए सामान होते हैं, खुले हुए सामान होते हैं, लोग उनको जल्दी भूल जाते हैं। अक्सर ऐसा देखा है कि लोग उन चीज़ों को भूल जाते हैं। Most of the people leaves everything more than loses change in their cars. कई बार ऐसी सिचुएशन बनती है। तो देखो लगभग नथिंग करेंगे तो फिर मोर देन लूजेस ये नेगेटिव सेंस देगा, नो भी नेगेटिव सेंस देगा। एनी का यूज या तो हम इंटेरोगेटिव सेंटेंस में करते हैं या नेगेटिव सेंटेंस में करते हैं। तो सही जवाब क्या हो जाएगा? एवरीथिंग। मोस्टली जो खुली हुई चीज़ें होती हैं अक्सर इंसान भूल ही जाता है, पता ही नहीं चलता भाई इसमें करना क्या है, क्या करने की हम कोशिश करें, कैसे इसको कंप्लीट करें, उसे लोग ज़्यादा भूल जाते हैं। Next, even after repeated warnings he to office on time. कई बार उसको वार्निंग दी गई, कई बार उसको समझाया गया कि भाई आपको ऑफिस में लेट नहीं आना है, फिर भी never come, never comes, is never coming, have never come, कभी भी वो टाइम पे नहीं आया। तो उसने अपना लेट आना जारी रखा। इतनी बार डांटा गया फिर भी उसने लेट आना क्या रखा, जारी रखा। तो देखो इवन आफ्टर रिपीटेड वार्निंग्स, कई सारी वार्निंग दी गई, he is never coming to office on time, कभी भी समय पर ऑफिस नहीं आता। मतलब ये उसका रिपीटेड एक्शन नहीं कहेंगे, कॉन्टिन्यूअस एक्शन है। कैसा एक्शन है? कॉन्टिन्यूअस एक्शन है। अब देखो आप कहोगे कि अगर हम नेवर कम कर दें तो नेवर कम तो करेंगे नहीं, नेवर कम्स कर देंगे तो ये आदत रहेगी, यहां आदत कह सकते हो, लेकिन <coughs> अगर यहां पर हम नेवर कर देंगे तो he never to office on time, कभी नहीं आया। नेवर जो है पर्टिकुलरली एक हैबिचुअल वे में देखा जाता है, बट यहां पर क्या है कि उसने जारी रखा उस काम को, रिपीटेड वार्निंग्स उसको दी गई, फिर भी उसने लेट आना जारी रखा। और जारी रहने के सेंस में हम कॉन्टिन्यूअस टेंस का यूज करते हैं। जारी रहने के सेंस में हम कौन सा टेंस यूज करते हैं? कॉन्टिन्यूअस टेंस यूज करते हैं। तो सही जवाब इज नेवर कमिंग रहेगा।
अगला क्वेश्चन है, he felt the only way to emancipate from his parents was to move away. He felt the only way, उसने एक मात्र रास्ता अपनाया या महसूस किया, to emancipate from his parents was to move away. उसे लगा कि उसके माता पिता दूरी बना सकते हैं, मुक्त कर सकते हैं, छोड़ सकते हैं। हिमसेल्फ, हिमसेल्फ, योर या फिर नो वर्ड रिक्वायर्ड। याद रखना इमेंसिपेट के साथ हम रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन का यूज करते हैं। जब भी ये इमेंसिप, इमेंसिपेट आएगा तो इसके साथ हमें रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन का यूज करना पड़ेगा। अब सब्जेक्ट हमारा क्या है? ही, उसका रिफ्लेक्सिव क्या हो जाएगा? हिमसेल्फ। ये तो हिमसेल्फ तो कोई वर्ड ही नहीं है, गलत तरीके से यूज होता है, गलत तरीके से इसका यूज किया जाता है। तो सही जवाब क्या है? हिमसेल्फ आपका सही जवाब है। नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन है, some of the rustled cattle driven to the coast for export to nearby islands. Some of the rustled cattle driven to the coast for export to nearby islands. तो देखो जो कैटल होते हैं, आवारा पशु घूमते हैं, उनकी बात की गई कि वो कोस्ट का मतलब होता है किनारे। कई बार क्या होता है कि दूसरे लोग उनको ले जाते हैं। भाई आजकल क्या है कि गायें घूम रही हैं, भाई जिसको गाय की ज़रूरत है वो अपने पास बांध लेता है। तो had been, was been, were being या फिर नन ऑफ these. यहाँ पर ये सिंपल पास्ट में है। जब एक पार्ट आपका सिंपल पास्ट में होता है तो दूसरे पार्ट को हम किस में यूज करते हैं? दूसरे पार्ट को हम यूज करते हैं पास्ट कॉन्टिन्यूअस में। तो क्या हो जाएगा? वर बीइंग रहेगा। और ये मतलब पशु को खुद कोई नहीं ले लेता है, किसी और के द्वारा वो ले लिए जाते हैं। तो ये सेंटेंस कैसा रहेगा? पैसिव में रहेगा। पशुओं को कोई और ले लेता है, किसी और के द्वारा ले लिए जाते हैं, तो ऐसी कंडीशन में सेंटेंस हमारा पैसिव में रहेगा। Next, some studies suggest that tamoxifen interfere with brain metabolism and cognitive function. Tamoxifen का मतलब होता है जो चीजें हमारे दिमाग में विकार लेकर आती हैं, गलत चीजें लेकर आती हैं, उन्हें हम कहते हैं टेमोक्सीफिन। तो देखो, some studies suggest that tamoxifen interfere. अब ये सम स्टडीज कैसा है? प्लूरल। जब सम स्टडीज प्लूरल है तो इसके लिए आने वाली वर्ब कैसी होंगी? प्लूरल। सजेस्ट आपकी प्लूरल है, इंटरफियर आपकी प्लूरल है, और कोई वर्ड आई नहीं। कॉग्निटिव फंक्शन का मतलब होता है जो ज्ञानात्मक क्रियाएं हमारी होती हैं, जो ज्ञान को ऑब्जर्व करने वाली हमारी क्रियाएं होती हैं उनके लिए। तो सही जवाब क्या हो जाएगा? नो एरर आपका यहां पर सही जवाब होगा। Next, अगला question, what they mean by that is that the central bank must avoid policies that aim before zero inflation. What they mean by this is, इसका मतलब क्या है? That the central bank must avoid, जो सेंट्रल बैंक है उसे अवॉइड करना चाहिए पॉलिसीज, कौन सी policies? That aim before zero inflation, जो जीरो मुद्रास्फीति से पहले, जीरो इन्फ्लेशन से पहले जिन चीजों के बारे में बात की जा रही है। प्रेपोजिशन का क्वेश्चन है, कराया है ये क्वेश्चन मैंने आपको, ये क्वेश्चन मैंने आपको एग्जाम्स में कराया हुआ है। तो देखो आपको कई बार हमने बताया, आपको याद होगा वो गर्दन वाली ट्रिक भी बताई है, और प्रेपोजिशन में फिर से आपको ये गर्दन वाली ट्रिक बताएंगे कि एम, गर्दन से ऊपर के जितने भी पार्ट्स हैं उनका जब हम यूज करते हैं तो हम प्रेपोजिशन के तौर पर एट का यूज करते हैं। तो एम का मतलब लक्ष्य बनाना, लक्ष्य बनाएंगे हम अपने दिमाग से, दिमाग भी हमारा गर्दन से ऊपर है, और जब ये गर्दन से ऊपर है तो इसके साथ भी हम किसका यूज करेंगे? एट का यूज करेंगे। तो सही जवाब क्या हो जाएगा? Aim at is right option. Getting my point? Now move to next question, and the next question is the Golden Plaza Tower which also houses shops and a school is crowned from the revolving restaurant. The Golden Plaza Tower, बात किसकी हुई है? गोल्डन प्लाजा टावर की, which also houses shops and a school is crowned from the revolving restaurant. Restaurant में कई सारी दुकानें हैं, गोल्डन प्लाजा में कई सारी चीजें हैं, सिचुएशंस हैं। तो the Golden Plaza Tower which also houses shops and a school is crowned from the revolving restaurant. Is के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म, मतलब सेंटेंस पैसिव में, तो फिर क्या होना चाहिए? बाई होना चाहिए, क्योंकि मोस्टली केसेस में आप जानते हो जब भी सेंटेंस पैसिव में होता है तो हम प्रेपोजिशन के तौर पर किसका यूज करते हैं? प्रेपोजिशन के तौर पर हम उसमें बाई का यूज करते हैं। तो क्या हो जाएगा यहां पर? फ्रॉम की जगह पर आपको बाई का यूज करना होगा। नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन है, she was the leading for most of the race but she eventually finished second. जब उसने दौड़ना स्टार्ट किया था तो वो लीड कर रही थी, लेकिन अंत में फाइनली वो कहां पहुंच गई? हार गई, या हम कह सकते हैं सेकंड आई वो। तो शी वाज द लीडिंग, अगर हम बात करें लीडिंग की तो लीडिंग एक एडजेक्टिव के तौर पर देखा जाता है, लीडिंग क्या है? एडजेक्टिव है। अब जो द आया है, आर्टिकल आया, आर्टिकल के साथ तो नाउन का यूज करते हैं। आर्टिकल के साथ हम किसका यूज करते हैं? नाउन का यूज करते हैं। तो यहां पर लीडिंग की जगह पर किसका यूज कर देंगे? लीडर, क्योंकि हमें चाहिए क्या? नाउन का यूज करना है। किसका यूज करना है? नाउन का यूज। तो she was the leader for most of the race but she eventually finished second. तो लीडिंग आपका एडजेक्टिव होता है और लीडर आपका नाउन होता है। हमारे पास द आर्टिकल है, आर्टिकल के साथ हम एडजेक्टिव का यूज नहीं करेंगे, आर्टिकल के साथ हम नाउन का यूज करेंगे। नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन है फाइंड द सिनोनिम। मेलीफ्लुअस का आपको सिनोनिम बताना। ऑप्शन है सीवर, फ्रैंक, इमोरल और डलसेट। मेलीफ्लुअस, मेलोडियस एक वर्ड होता है जिसका मतलब होता है सुरीला। क्या मतलब होता है? सुरीला। और ये पार्ट्स ऑफ स्पीच में क्या है? एडजेक्टिव। पार्ट्स ऑफ स्पीच में क्या है? एडजेक्टिव। शिवर की बात करें तो इसका मतलब होता है कांपना। फ्रैंक का मतलब होता है खुले विचारों वाला इंसान, कहते हैं ना ये तो बड़ा फ्रैंक है, खुले विचारों वाला इंसान। इमोरल का मतलब होता है अनैतिक। डलसेट का मतलब भी होता है सुरीला। और यही आपका आंसर हो जाएगा, जो कि पार्ट्स ऑफ स्पीच में क्या है? एडजेक्टिव। ये तो आपकी एक वर्ब के तौर पर यूज होगी, फ्रैंक आपका नाउन के तौर पर यूज होगा, इमोरल आपका एडजेक्टिव के तौर पर यूज होगा और डलसेट भी आपका किसके तौर पर यूज होगा? एडजेक्टिव के तौर पर। सबके पार्ट्स ऑफ स्पीच मैंने आपको बता दिए। नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है। क्वेश्चन कह रहा है फाइंड द एंटोनिम। ये जो स्टार्टल्ड वर्ड है ना, इसका आपको एंटोनिम बताना है। ऑप्शन है एम्यूज्ड, रिलैक्स्ड, एंडलेस और एस्टोनिस्ड। स्टार्टल्ड का एंटोनिम, अगर हम स्टार्टल्ड की बात करें तो स्टार्टल्ड का मतलब क्या होता है? जिसे हम कह सकते हैं अचंभित होना। क्या होता है? अचंभित होना, चौंक जाना, परेशान हो जाना। तो इसका सिनोनिम आपका एस्टोनिस्ड। एम्यूज्ड का मतलब होता है मनोरंजन करना, रिलैक्स का मतलब होता है शांत, एंडलेस का मतलब होता है अंतहीन, जिसका अंत ही ना हो। तो सही जवाब आपका क्या हो जाएगा? एस्टोनिस्ड यहां पर सही जवाब होगा।
नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन है find the correctly spelled word. इसमें आपको बतानी है कि इनडिस्पेंसिबल की सही स्पेलिंग क्या है। ऑप्शन चार है आपके सामने, तो इनडिस्पेंसिबल में तीन स्पेलिंग आपकी गलत है और एक कोई सही है, वो सही स्पेलिंग आपको फाइंड करनी है। Indispensable, I N D I P E N S A B L E या I N D I P E N S E B L E या फिर I N D I S P A N S I B L E या फिर I N D I S P E N S A B L E. तो इनडिस्पेंसिबल की मीनिंग सही स्पेलिंग आपकी I N D I S P E N S A B L E, I N D I, हाँ यही सही है, इनडिस्पेंसिबल, जिसका मतलब होता है जिसको भेदा ना जा सके, जिसको आ, प्राप्त ना किया जा सके, जिसको आ, अपने काबू में ना किया जा सके। नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, choose the one which can be substitute for the given word sentence, मतलब वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन देना है। A pole और beam used as a temporary support, किसी टेम्परेरी सपोर्ट के लिए, मतलब अस्थाई सपोर्ट के लिए किसी पोल या बीम का हम यूज करते हैं, उसके लिए क्या यूज करें? स्कैफोल्ड, प्रॉप और लीन टू या रेफ्टर। अच्छा वर्ड है, आपने देखा होगा घर बनाने के लिए जब लेंटर पड़ता है तो लेंटर डालने के लिए क्या करते हैं कि एक सपोर्ट बना दिया जाता है, याद है ना आपको, सपोर्ट बनाते हैं, तो उसके लिए वर्ड जो हम यूज करते हैं वो करते हैं प्रॉप, मतलब अस्थाई सहारा, ठीक है। स्कैफोल्ड का मतलब होता है एक तरह से छत जो छाया के लिए बनाई जाती है, ठीक है। लीन टू का मतलब होता है झुकना, रेफ्टर का मतलब होता है खंबा, जो सीधा और लंबा खंबा होता है उसके लिए इस रेफ्टर वर्ड का यूज करते हैं। नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन है choose the alternative which best expresses the meaning of the idiom phrase. आपको बताना है ये मैन ऑफ लेटर्स का मीनिंग क्या है। मैन ऑफ लेटर्स, देखो ऑप्शन है ऑफ वाइड कॉन्टेक्स्ट, जिसके बहुत ज्यादा कॉन्टेक्स्ट हो, एन एक्सीलेंट लेटर डिक्टेटर, एक ऐसा इंसान जिसके पास बहुत अच्छे लेटर्स हो, जो लेटर्स को बड़े अच्छे से पढ़ लेता हो, a great writer of letters, letters का एक बहुत अच्छा राइटर हो, या फिर प्रोफिशिएंट इन लिटरेरी आर्ट, या जो साहित्य और कला में बहुत ही कुशल हो। तो टैगोर के बारे में आप जानते ही हो, उन्हें तो भारत के में आ, नोबेल पुरस्कार से नवाजा गया था और भारत के पहले नोबेल पुरस्कार विजेता भी वो हैं। तो साहित्य और कला के मामले में वो बहुत आगे थे, बहुत तरक्की उन्होंने कर रखी थी। तो सही जवाब है मैन ऑफ लेटर्स, मतलब एक साहित्य और कला में जो इंसान बहुत तरक्की वाला हो।
अगला क्वेश्चन है, choose the alternative which best expresses the meaning of the idiom phrase. He can not hold a candle to his elder brother. तो होल्ड अ कैंडल का आपको मीनिंग बताना है, इसका मीनिंग क्या होगा। ऑप्शन है equal to, not as clever as, can not be compare to या duller than. Hold a candle अच्छा वर्ड है, थोड़ा सा ध्यान देना। देखो होल्ड अ कैंडल का मतलब होता है कि आप मोमबत्ती को आप रोक नहीं सकते, जैसे जैसे मोमबत्ती जलती जाएगी वो पिघलती जाएगी, जैसे जैसे मोमबत्ती जलती जाएगी वो पिघलती जाएगी। तो क्या हो जाएगा? Can not be compared to. सही जवाब क्या होगा? Can not be compared to, जिसकी हम किसी से कंपैरिजन नहीं कर सकते। ये था आपके लिए मेरी तरफ से मॉक टेस्ट। एक मॉक टेस्ट आपको और मिल जाएगा और उस मॉक टेस्ट से भी आपको, मेरे टारगेट है कि इस दिवाली आपको कुछ मिले ना मिले, लेकिन मॉक टेस्ट आपको जरूर मिल जाए ताकि आपकी प्रॉपर प्रैक्टिस हो जाए। सेशन आपको अच्छा लगा हो तो एक बार इसे अपने दोस्तों, अपने जानकार या पढ़ने वाले लोगों के बीच में शेयर कर सकते हो। लाइक करिएगा। अभी दिवाली चल रही है तो थोड़ा सा संयम बरतो, थोड़ी सी छोटी क्लास रहेगी। जैसे ही फेस्टिव सीजन खत्म होगा आपके लिए फिर से पूरी और बड़ी क्लासेस का प्लान टॉपिक वाइज कर लिया जाएगा। थैंक यू, जय हिंद, वंदे मातरम।